Hello friends, welcome back to Genius Approach. मैं हूं सुप्रिया। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से अपने प्रिपरेशन कर रहे होंगे। सो, आज इस सीरीज को कंटिन्यू करते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं और आज हम बात करने वाले हैं chapter नंबर 14 की, जो कि है द स्टोरी ऑफ फूड। इसकी हम थोड़ी सी समरी देखेंगे कि क्या कहना चाहता है। अब chapter का नाम है द स्टोरी ऑफ फूड, ठीक है, लेकिन शुरू में आपको कुछ अलग स्टोरी दी गई है, उसके बाद यहाँ पे आप टॉपिक को रिलेट कर पाएंगे कि क्या बातें की गई है, ठीक है। सो आइए देखते हैं इसकी समरी क्या है। और आई होप अभी तक आपको प्रीवियस वाले का demo मिल गया होगा जो उसका प्रीवियस chapter था। ओके, तो शेयरिंग आवर फीलिंग्स, हाँ उसका मैंने आपको demo प्रोवाइड कर दिया ऑलरेडी और समरी आपको कल मिल गई थी। आज आपको इसका demo प्लस समरी दोनों प्रोवाइड हो जाएगा। ओके, सो आइए देखते हैं क्या है स्टोरी ऑफ फूड, समझते हैं। आपको मैं एक बात बता दूं, जब भी आपको मैं कोई समरी चाहिए देती हूँ किसी भी chapter का, आप एक पेपर पेन लेके बैठा करिए, एक कॉपी लेके, और आप बस chapter का नाम लेके बस हल्के से लिख लिया करो कि क्या क्या की पॉइंट्स है जो कि इस chapter में कवर हो रहा है। जैसे कि मैं अभी आपको शॉर्ट में बता दूं तो इस chapter में बेसिकली बातें हो रही है फैमिली के बारे में। ओके, अभी आप देखेंगे यहाँ पे दो टाइप की फैमिली है जिसके बारे में बात हो रहा है। पहले आप थोड़ी सी देख लो स्टोरी, फिर आपको समझ में आ जाएगा। ओके, ऐसे आपको मेरी बातें समझ में नहीं आएंगी कि मैं कहना क्या चाह रही थी। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं दो फैमिली का पिक्चर्स है, वेनुस फैमिली और रानी's फैमिली। अब दोनों पिक्चर में क्या दिखाया जा रहा है, वेनू की फैमिली में दिखाया जा रहा है कि उसकी मम्मा भी काम कर रही है, पापा भी काम कर रहे हैं, दो लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। मतलब यही बता रहे कि यहाँ देखो सब मिलके काम कर रहे हैं। राइट में क्या दिखा रहा है कि अकेले मम्मा बैठ के काम कर रहे हैं। फिर नीचे आते हैं, अब यहाँ पे क्या है, सेकंड वाले पिक्चर में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सब लोग बैठ के खाना खा रहे हैं, ठीक है, मम्मा पापा और उनकी बेटी भी, सब लोग खा रहे हैं। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ बेटी को आ, बेटी सर्व कर रही है दो लोग को, जो कि देखो मेल पर्सन यहाँ बैठे हुए हैं। फिर आते हैं थर्ड वाले पे। थर्ड वाले पे देखो क्या हो रहा है, आपको थर्ड वाले फिगर में दिख रहा होगा कि लेफ्ट साइड में दो लोग यहाँ पे न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, मम्मी पापा, और यहाँ पे जो सॉरी मम्मी पापा और बेटी आराम से साइकिल चला रही है, है ना। राइट में क्या हो रहा है, पापा पढ़ रहे हैं आराम से न्यूज़पेपर, जबकि मम्मी बेटी लोग काम कर रहे हैं, देखो पानी भर के लेके आ रहे हैं और इतना भारी भारी सामान उठा रहे हैं। तो ये पूरा यहाँ पे मैटर बताया। अब क्यों बताया, आते हैं इसको आपको समझते हैं। यहाँ से आप क्या बताओगे, आप ये बताओगे बच्चों को कि बच्चों हम सबकी फैमिलीज डिफरेंट डिफरेंट होती है। Okay, so look at the picture given below. अब पहले आप पिक्चर रीडिंग बच्चों को करना सिखाएंगे, फिर आप बताएंगे what kind of work are people doing in both the families, कौन कौन से वर्क कर रहे हैं दोनों फैमिलीज में यहाँ पे काम, ठीक है। वेनू की फैमिली और कौन थी यहाँ पे, रानी की फैमिली, ठीक है, दो लोग थे। Then is like, oh sorry, is your family like any one of the families, तो आप पूछ रहे हो कि क्या दोनों में से कोई भी फैमिली ऐसी है जो कि आपके टाइप की है, इफ यस तो किस टाइप की है, और how is your family like theirs. Okay, तो आपकी फैमिली कैसे उनकी जैसी, तो बच्चे अपने अपने व्यू शेयर करेंगे। अब देखिए बेसिकली मैं आपको बताऊं एज अ टीचर पॉइंट यहाँ पे क्या बताया गया है, पहले इसको रीड करते हैं ना तब आप समझ जाओगे। Discuss carefully and sensitively This one, the issues such as defined gender roles etc allow children the freedom to question these without hurting the feeling of others. ये बात आपको ध्यान रखना है कि आप बच्चों से यहाँ पे बहुत ही सेंसिटिव वे में डिस्कशन करेंगे किस बात का। देखो आप काम को लेके डिस्कशन कर रहे हो, ठीक है, मम्मा को लेके पापा को लेके आप बताओगे। अब यहीं पे आ गया आपका जेंडर रोल्स। आई होप आप समझ रहे होंगे। हम सबकी फैमिली बेसिकली ऐसी होती है जहाँ पे क्या होता है कि आपने देखा होगा कि फीमेल्स को ज्यादा वर्क करना पड़ता है और मेल बाहर के काम देखते हैं। लेकिन आज के टाइम में टाइम चेंज हो रहा है, अब फीमेल भी काम कर रही है, वो भी ऑफिस जाते हैं, वो दोनों मैनेज करते हैं, मेल भी घर को मैनेज करते हैं, मेल बकायदा अच्छे अच्छे खाने बनाते हैं, वो भी घर को मैनेज करते हैं। तो ऐसा अब नहीं है, अब, अब काफी चेंज आ गया है, लेकिन फिर भी कुछ फैमिलीज में आता होता है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है वहाँ लाइक बच्चे जो होते हैं ना वो डाइवर्स बैकग्राउंड से आते हैं, तो ऐसा नहीं कि जो आप सोच रहे हो वो हर जगह इंप्लीमेंट हो ही गया हो, होना चाहिए, हो रहा है, बट अभी हो रहा है, अभी अभी पूरी तरह हो नहीं गया है, समझ रहे हैं ना आप बात को। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि आपको ऐसा इशू को क्रिएट नहीं कर देना जेंडर रोल्स वाली बातों को, बच्चों के माइंड में आपको ध्यान रखना है। बस आप बच्चों को ऐसा यहाँ से सिखाएंगे, इस टॉपिक से ये सिखाओगे कि बच्चों हम सबको मिलजुल कर वर्क करना चाहिए। जैसे आपने अभी यहाँ पे देखा कि देखो यहाँ पे इसने हेल्प करी, इसने खाना सर्विंग में हेल्प करी, यहाँ पे काम में हेल्प करी, तो ऐसे ही आपको अपने पापा मम्मा दोनों की हेल्प करनी चाहिए, चाहे वो मार्केट का काम हो, चाहे वो घर का काम हो, पढ़ाई भी आपको साथ साथ मैनेज करनी चाहिए, लेकिन आपको अपने फादर मदर की भी हेल्प करनी चाहिए। दैट्स इट, इतना पॉइंट उठाना है। अब ये यहाँ पे आप थोड़ा और इशू क्रिएट नहीं करेंगे क्योंकि अब वो सेकंड क्लास का बच्चा है, उसे क्यों आप इतना करोगे कॉम्प्लिकेशन, ठीक है। तो आपको ये सारी बातों को ध्यान रखना है। अब बच्चों को फ्रीडम देंगे क्वेश्चन करने का without hurting the feeling of others, समझ में आया, ठीक है, ताकि और बच्चों की फीलिंग हर्ट ना हो, ये आपको ध्यान रखने हैं। ओके, तो आई होप अभी आपको क्लियर होगा ये पूरा कंसेप्ट यहाँ से बना। फिर देखिए उसी पे कुछ कुछ क्वेश्चन क्वेश्चन दिए हैं, let us talk about your family. तो अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि अच्छा ये बताइए कि आपकी फैमिली में सब लोग बैठ के खाना खाते हैं, अच्छा जी आपकी फैमिली में लास्ट में कौन खाता है। फिर हो रहा है कि क्या आप अपनी मम्मा की, okay who does not help, okay okay यहाँ पे आपके घर में कौन कुकिंग में हेल्प कराने नहीं जाता है। तो मे बी अलग अलग आंसर होंगे, बहुत लोग यहाँ तो मेल फीमेल मिलकर वर्क करते हैं, लेकिन बच्चे काम करने नहीं आते है ना। कहीं पे आ, क्या होता है, मेल बैठते हैं, मम्मा लोग खाली काम करते हैं, बच्चे बिल्कुल नहीं आते। कहीं कहीं बच्चे लोग पूरा पूरा हेल्प करते हैं, सिस्टर लोग हेल्प करती हैं, तो वो अलग अलग हर जगह का केस होगा, ठीक है। तो बच्चे अपने अपने डिफरेंट डिफरेंट आंसर देंगे। ओवरऑल आपका टारगेट यही है कि आप बच्चों को इस बात के लिए सिखाएंगे। अब देखो इसको और सिखाने के लिए एक, एक टेबल दिया गया है कितने प्रॉपरली। इस टेबल में क्या है, some of the work done in the house has been mention, कुछ यहाँ पे वर्क डन जो कि घरों में होते हैं वो मेंशन किया गया है। We have to find out who does them in your house and who does them in your friend's house. Okay, you can add some other work to the list. अब देखो यहाँ पे क्या बता रहा है, वर्क लिखा है कुकिंग फूड। अब बोल रहे हैं कि बच्चों से आप क्या करो, आप ये पता करो कि आपके घर में कौन करता है। मान लीजिए बच्चे ने लिख दिया मदर, और उसके फ्रेंड के घर में कौन करता है, मदर। ओके, अब मान लीजिए ऐसा नहीं होगा तो उसके फ्रेंड के घर में हो सकता है उसके पापा को पापा कुक करते हो, सिस्टर कुक करती हो, तो वो अलग अलग आंसर हो सकते हैं। देन कौन आपके यहाँ से मार्केट से सामान लेके आते हैं, तो फिर बच्चों के अलग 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 आंसर होंगे, mother father, mother and father, ऐसे ऐसे मिला के। देन स्वीपिंग कौन करता है, ठीक है, झाड़ू पोछा वगैरह कौन करता है, तो कहीं हो सकता है सिस्टर, कहीं हो सकता है मदर, तो अलग आंसर होंगे। Then cleaning the utensil, utensils कौन साफ करता है, तो हो सकता है बच्चा बोले कि मैं करता हूँ, ठीक है, मैं मम्मा की हेल्प करता हूँ, तो ठीक है, तो मम्मा और मैं, या फिर पापा और मैं, ऐसे ऐसे करके बच्चों के अलग अलग आंसर होंगे। बट आपको ये बात का ध्यान रखना है कि आपको लाइक यहाँ पे मेल फीमेल वाला जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, जेंडर रोल्स वाली चीजें बच्चों को नहीं सिखानी है। बच्चों के माइंड में ये मत सेट करिए कि ये तो बस मैं, ये तो बस मेल वाले का काम है, ये तो बस फीमेल का काम है। आपको याद होगा आपने साइकोलॉजी में ऑलरेडी पढ़े हैं, क्योंकि आप सीटेट क्वालिफाई करके आए हो। सो आई होप आपको अच्छे से ये सारी बातें पता होगी जेंडर रोल्स के बारे में, जेंडर बायसनेस के बारे में, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक बहुत सेंसिटिव होते हैं, तो आपको बहुत संभाल के क्लास में यूज करना है, ठीक है। चलिए, तो अभी आई होप समझ में आ गया होगा। अब आते हैं हु डज मोर वर्क, कौन आपके घर में ज्यादा काम करते हैं, तो बच्चों के अलग अलग आंसर होंगे कि यस आप मेरे घर में ये करते हैं, और जो मैंने देखा कि फ्रेंड वाले हाउस में पापा बहुत करते थे, मम्मा बहुत करती थी, कुछ भी हो सकता है, सिस्टर बहुत करती थी, मैं खुद बहुत करता था, ठीक है। चलो then where does what we eat come from. अब बात हो रही है जो मैंने आपको बताया कि जो कि जो कि आपके टॉपिक का हेडिंग है ना चैप्टर का, स्टोरी ऑफ फूड, ये यहीं से आ रहा है अब कि जो हम खाना खाते हैं वो कहाँ से आता है। तो आपको अभी समझ में आया इस चैप्टर में पहले क्या बात की गई है, different types of families and we have to work together, okay, in our family. ये सारी मैसेजेस आपको बच्चे को देने हैं। अब सेकंड पार्ट से ये है आपका सेकंड वाला पार्ट। इस सेकंड पार्ट में बात हो रही है खाने पीने के बारे में। क्या बताया जा रहा है कि आपको कुछ आइटम यहाँ पे है, name of some food item है, आपको क्या करना है, आपको ग्रीन सर्कल करना है, ठीक है, जो कि आपको प्लांट से मिलता है, और आपको रेड सर्कल करना है जो कि आपको मिलता है एनिमल्स से, ठीक है, फ्रॉम एनिमल्स। तो यहाँ पे बच्चे अपने अपने यहाँ पे देखो सर्कल करेंगे, जैसे कि हनी यहाँ पे मिलता है एनिमल्स से, ठीक है, तो ये रेड सर्कल से जाएगा, ठीक है, मैंने तो ब्लू ही कर दिया फिलहाल, ठीक है, रेड सर्कल से जाएगा। ऐसे ऐसे करके आपको कुछ कुछ एक्टिविटी है। फिर यहाँ पे देखिए एग मिलता है एनिमल से, फिर यहाँ पे आ गया मिल्क मिलता है, मीट मिलता है, ठीक है, ये सारे हो गए, फिश होता है। फिर अब क्या बोल रहे हैं आपसे कि जो आपको ग्रीन से मिलता है, तो आइए ग्रीन वाला भी देख लेते हैं। ग्रीन से हो गया टर्मरिक, या आपको प्लांट से मिलता है, कॉर्न मिलता है, स्पिनच मिलता है, टोमेटो मिलता है, अनियन मिलता है, बनाना हो गया, अजवाइन हो गया, लेमन हो गया, पोटैटो हो गया। अब पता है ये, ये क्यों किया, ये आपको आई होप एक चीज पता होगी। यहाँ से एक चीज आप बच्चे को, को बता सकते हो कि जब भी आप कोई भी चीज लेते हो, अगर वो नॉन वेजिटेरियन होता है, मतलब अगर वो आपको, अ, दिखेगा आपको ना कि वो नॉन वेज वाला होता है फूड, तो वो आपको दिखेगा कि वो रेड कलर से होता है। आपने कभी उसमें ऑब्जर्व किया होगा, ऐसे ऐसे करके डॉट बना रहता है। और अगर वो वेजिटेरियन होता है तो वो ग्रीन, तो वो ग्रीन कलर का उसके पीछे डॉट होता है। अगर आपने नहीं ऑब्जर्व किया, सो एज अ टीचर आपको पता होना चाहिए और आप जरूर इसको ऑब्जर्व करेंगे, साथ साथ आप बच्चों को भी बताएंगे, ठीक है। ये होता है वेज वालों के लिए और ये होता है नॉन वेज वालों के लिए। तो ये चीज आप बच्चों को बता सकते हो। आज ही आप ऑब्जर्व करिएगा खाने पीने की चीजों में, आपको दिखेगा पीछे वो सिंबल होता है, ठीक है। चलो, तो अब आगे मूव करते हैं, ये तो मैंने आपको मतलब एक नॉर्मल सी एग्जांपल दिया, अब आगे मूव करते हैं। Yes, when you are sick, अब देखो आपने यहाँ पे क्या बताया इस चैप्टर, अब यहाँ पे आपने ये क्यों आया, ये इसलिए आया ताकि बच्चों को आप बता सको कि हम प्लांट्स के थ्रू बहुत कुछ ऑब्टेन करते हैं, ठीक है, जो हम आराम से यहाँ पे खाते हैं। कुछ पार्ट्स उसके लीव्स में जाते हैं, कुछ पार्ट्स उसके आपके लाइक हम लोग देखते हैं स्टेम्स वाला होता है, कुछ पार्ट्स रूट्स वाला होता है, ठीक है, कुछ पार्ट्स का फ्लावर होता है वो भी हम लोग खाते हैं, फ्रूट्स खाते हैं। ये सारी बातें यहाँ पे कवर की गई है। देन आगे है when you are sick do you take any medicine which we get from plants. अब यहाँ पे बात हो रही क्या जब आपकी तबीयत खराब होती है तो क्या आप कुछ यहाँ पे मेडिसिन लेते हो प्लांट से जो आपको वो मिलती हो, तो क्या लेते हो जब आप हेड, जब आप यहाँ पे हर्ट होते हो, जब आपको स्टमक होता है, तो यहाँ पे अब ये चीजें आप बच्चे को बताएंगे कि हम अजवाइन वगैरह देते हैं, ये सब बहुत ही हेल्पफुल होता है और ये हमें प्लांट से मिलता है, ठीक है। तो ये हो गया आपको मेडिसिनल प्लांट, इसके बारे में आपको बच्चों को यहाँ पे नॉलेज देनी है। और जब हमें चोट लगती है तो हम हल्दी वाला दूध पीते हैं ना, तो ये सारी बातें आप बच्चे को बताएंगे। अब यहाँ है टीचर्स नोट्स, आइए समझते हैं। Help children to identify plants which are available in their immediate environment, ठीक है। आप बच्चे को हेल्प करेंगे कि कौन से कौन से प्लांट्स हैं जो कि उनके इमीडिएट एनवायरनमेंट में प्रेजेंट हैं and are used as medicine, ठीक है, और मेडिसिन की तरह भी यूज किए गए हैं। This will enhance their traditional knowledge of medicinal plant. समझ में आया, ताकि आप बच्चे को ये नॉलेज दे सको कि ओ कितने सारे प्लांट्स और मेडिसिन की तरह भी यूज होते हैं, जैसे कि तुलसी जी का, ओके, तुलसी जी के प्लांट हो गया, और आप बोलोगे यहाँ पे कौन कौन सा हो गया, और आपका होता है क्लोव होते हैं, ठीक है, क्लोव्स भी आपको देखो मिलते हैं, लॉन्ग जो होता है ऐसे आपको, और मिलता है टर्मरिक मिलता है, टर्मरिक के थ्रू आप बता सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स आपको मिलेंगे। फिर आगे आते हैं, हाँ जी देखिए, have cough and cold, cough and cold में क्या पीते हो आप, काढ़े बना के पीते हो, है ना। देन आप, हाँ देखो टूथेक में क्या यूज करते हो आप, लॉन्ग यूज करते हो जबकि दांतों में दर्द होता है। अब आगे आते हैं, तो ये आपने बच्चों को, को नॉलेज दिया मेडिसिनल प्लांट के बारे में। फिर आएगा choose the correct, okay, choose the correct basket from each item and draw line match. अब यहाँ पे बच्चों को मैच करना है, क्या मैच करना है समझते हैं। देखिए बच्चों को ये बताना है जो सारे नेम्स लिखे हुए हैं ना, ये सारे के सारे प्लांट्स के लिखे हुए हैं, ठीक है, जो कि आपको प्लांट्स के लाइक पार्ट्स ऑफ प्लांट जो भी आप खाते हो और जो भी प्लांट से आपको मिल रहा है प्रॉपरली। तो लीव्स कौन कौन सा है, तो देखिए सबसे पहले लीव्स में कौन सा जाएगा, देखिए स्पिनच जो साग होता है वो लीफ का ही होता है, ठीक है, लीव्स ही होता है जो होता है साग। फिर देखिए फ्लावर्स ऑफ कचनार आपका फ्लावर्स होता है, कॉलीफ्लावर भी आपका, कॉलीफ्लावर भी आपका फ्लावर्स में जाता है, कैरेट हो गया, जिंजर हो गया, जैकफ्रूट हो गया, ठीक है। कैरेट तो आपका कहाँ चला जाएगा, इसमें, इसमें जाएगा। जैकफ्रूट का मतलब होता है कटहल, ठीक है, कटहल आपका चला जाएगा, ये आपका देखो कटहल को तो फ्रूट जहां तक मुझे पता है फ्रूट तो नहीं बोलते हैं, ये आपका any other part of the plant में जाएगा। फिर आप देखो फ्रूट्स में क्या क्या डाल सकते हो, यहाँ पे बनाना डाल दिया, मैंगो डाल दिया, हाँ ये आपका फ्रूट्स में चला गया। रेडिश आपका यहीं पे आ जाएगा, ठीक है। करी लीव्स, हाँ ये यहाँ पे आ गया, करी के जो वो होते हैं पत्ते होते हैं वो यहाँ पे आ जाएगा।
मस्टर्ड आपका आ जाएगा अदर पार्ट्स में, ठीक है, आंवला अदर पार्ट्स में, जिंजर अदर पार्ट्स में, ग्राम भी अदर पार्ट्स में, लोटस का स्टेम भी अदर पार्ट्स में। तो ये सारे आई होप समझ में आएंगे। पोटैटो भी आपका अदर पार्ट्स में ही आएगा, ठीक है। तो ऐसे करके आप बच्चों को थोड़ा सा आइडिया दे सकते हो, क्लासीफाई बता सकते हो कि फ्लावर्स में कौन सा जाता है, लीव्स में कौन सा जाता है, फ्रूट्स और ये सारे any other part of the plant. ये बेसिकली आपको बताना था। तो अब आइए देख लेते हैं again teachers note. In this exercise names of some parts of plants eaten as food are given. More names can be added to the list during discussion. आप और चीजों को ऐड करा सकते हो डिस्कशन करते वक्त, ठीक है। तो अभी आई होप आपको समझ में आया होगा, चीजें समझ में आएगी क्या था इस चैप्टर में। तो ये चैप्टर बेसिकली मैंने आपको बताया था थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड था, ठीक है। आ, पहला आपका था कि यहाँ पे फैमिली के बारे में बताया गया। दूसरा हमने यहाँ पे देखा है कि यहाँ पे बेसिकली बताया गया है कि the, like, the food we get, ठीक है, सोर्सेज ऑफ फूड बताया गया, हमें फूड मिलते हैं प्लांट से भी, एनिमल्स में से भी। आप यहाँ पे थोड़े थोड़े बता सकते हो वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन के बारे में। उसके बाद फिर बातें हो रही है यहाँ पे कि जो प्लांट जो होते हैं जिसको हम मेडिसिनल पर्पस के लिए यूज करते हैं, ये, ये तीन पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है, ये तीनों आपको demo में आपने ऐड करना होगा, ठीक है। सो मैंने आपको इन्हीं तीनों टॉपिक के बेसिस पे आपको demo प्रोवाइड किया है। आपको आज इवनिंग में demo मिल जाएगा प्रॉपरली, ठीक है, अपलोड हो जाएगी वीडियो, रेडी कर दिया मैंने, ठीक है। सो उसके बाद हम देखेंगे इसका next chapter that is pots वाला करके, मेकिंग पॉट्स करके। ओके, सो आई होप आपको ये सीरीज अच्छी लगती होगी, सेमो, आपको समरी प्रॉपर समझ में आती होगी। समरी ही देखकर आप demo देखते होंगे तो आपको बेहतर समझ में आएगा। ओके, और अब मैं आपको जल्दी एक वीडियो प्रोवाइड करा दूंगी जिसमें आपको ये बता दूंगी, आप में से काफी लोग परेशान हैं कि मैम EVS में क्या सारा पढ़ना पड़ेगा, तो मैं आपको अगेन रिपीट कर रही हूँ, EVS थर्ड फोर्थ फिफ्थ, ठीक है, तीन बुक है EVS की, आपको तीनों के सारे चैप्टर जरूर देख के जाने चाहिए। फिर भी मैं आपको बोलूंगी आप अपने साइड से चैप्टर तैयार कर लो related to the theme of EVS, ठीक है, जो कि आपको बेसिक थीम्स होते हैं ना EVS के, आई होप आपको पता होगा सिक्स थीम्स होते हैं EVS के, उससे रिलेटेड आपको टॉपिक अच्छे से अपने तैयार कर लेने हैं, ठीक है, कि थर्ड में कैसे पढ़ाना, फोर्थ में, फिफ्थ में। लेकिन आपको सारे चैप्टर्स भी एक झलक देख के जाने पड़ेंगे कि किस स्टोरी, लाइक किस हेडिंग में, किस चैप्टर में क्या स्टोरी दी गई है, क्या बातें की गई है। खाली आप इतना की पॉइंट्स अगर अपने नोटबुक में लिख रहे हो आपको बहुत हेल्पफुल होगा। इन केस वो आपको रैंडम चैप्टर खोल के दे देंगे तो आप वहां पे ब्लैंक हो जाओगे अगर आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा, आपको कुछ भी आइडिया नहीं है। That's why I am saying again and again. Okay, thank you so much friends. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूले एंड यस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहे जब भी आपको मैं वीडियो प्रोवाइड करूँ। Okay, thank you, bye bye.